बच्चों, सुप्रभातम। सबको बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आज की क्लास चालू हो रही है अजंता से। अजंता जानते हैं आप क्या है? अजंता गुफाएँ हैं। अजंता और एलोरा की गुफाएँ। डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय जी ने अजंता नामक एक लेख लिखा, ठीक है, जो आपकी पाठ्य पुस्तक में संकलित है। हमने कल आपको पढ़ाया था भगवत शरण उपाध्याय जी का जीवन परिचय। आज उन्हीं का पाठ अजंता और आपके गद्यांश का, यानी कि आपके गद्य खंड का अंतिम पाठ है। इसके पश्चात आपको हम ले चलेंगे हिंदी व्याकरण की दुनिया में, जहाँ पर प्रत्यय, उपसर्ग, तद्भव, तत्सम, पर्यायवाची, देशज, विदेशज और वो कहते हैं उनको क्या समास वगैरह सब पढ़ा देंगे। इसके बाद हम पद्य भाग चालू करेंगे, यानी कि आपका क्रम से ही आपकी पुस्तक में जो कुछ पाठ क्रम से चले हैं, पूरी की पूरी पुस्तक हम समाप्त करते क्रम से ही चले जाएँगे। तो देर न करते हुए आज की अजंता और कमेंट हम आप सबकी बाद में पढ़ लेंगे वीडियो के एंड में, ठीक है? कमेंट करते रहिए आप लोग, मैं पढ़ लूँगा। जिंदगी को मौत के पंजों से मुक्त कर उसे अमर बनाने के लिए आदमी ने पहाड़ काटा। किस तरह इंसान ने खूबियों की कहानी सदियों बाद आने वाली पीढ़ियों तक पहुंचाई जाए, इसके लिए आदमी ने कितने ही उपाय सोचे और किए। उसने चट्टानों पर अपने संदेश खोदे, ताड़ों से ऊँचे धातुओं से चिकने पत्थर के खंभे खड़े किए, तांबे और पीतल और पत्थरों पर अक्षरों के मोती बिखेरे और उसने जीवन मरण की कहानी सदियों के उतार पर सरकती चली आई, चली आ रही है, जो आज हमारी अमानत विरासत बन गई। इतने गद्यांश में आपने क्या समझा कि ऐसे तो हर चीज नश्वर है और सब कुछ नष्ट हो जाता है, लेकिन परंतु जो इंसान है उसने अपनी दृढ़ इच्छा से पहाड़ों को काट डाला, कंदराओं को काट डाला, और वो इसलिए काटा कि आने वाली पीढ़ियों को उन चीजों के बारे में कैसे पता चलेगा, इसलिए उन सबको काटा। उसमें बहुत सारी चीजें उकेरी और वो सदियों से कहानी चली आ रही है, क्योंकि जिंदगी मौत के पंजों से निकलकर बाहर आ गई। जिंदगी को अमर कैसे बनाया जाए, उसकी कलाकृतियों के माध्यम से लोग अपनी जिंदगी को अमर बनाते हैं। तो वो कलाकृतियां, वो रचनाएँ, एक रचना जब होती है तो वो रचना ही एक जिंदगी को, एक एक मनुष्य को अमर बनाती है। मनुष्य तो चला जाता परंतु उसकी रचनाएँ अमर रहती हैं, तो वो जिंदगी है समझ लो एक प्रकार से। इन्हीं उपायों में एक उपाय पहाड़ काटना भी रहा। सारे प्राचीन सभ्य देशों में पहाड़ काटकर मंदिर बनाए गए हैं और उनकी दीवारों पर एक से एक अभिराम चित्र लिखे गए। अभिराम का अर्थ होता सुंदर चित्र लिखे गए। आज से कोई सवा दो हजार साल पहले से ही हमारे देश में पहाड़ काटकर मंदिर बनाने की परिपाटी चल पड़ी है।
अजंता की गुफाएँ पहाड़ काट कर बनाई जाने वाली देश की सबसे प्राचीन गुफाओं में से हैं। क्या है? सबसे प्राचीन गुफाओं में से हैं। जैसे एलोरा और एलिफेंटा की सबसे पिछले काल की देश की गुफाओं या गुफा मंदिरों में सबसे विख्यात अजंता की गुफाएँ हैं, जिनकी दीवारों और छतों पर लिखे गए चित्र दुनिया के नमूने बन गए। चीन के तुनहुआंग और लंका के सिमरिया की पहाड़ी दीवारों पर उसी के नमूने चित्र नकल कर लिए गए थे। और जब अजंता के चित्रों ने विदेशों को इस प्रकार अपने प्रभाव से निहाल किया, तब भला अपने देश के नगर देहात उनके प्रभाव से कैसे निहाल न होते? वाघ और सित्तन वसल की गुफाएँ उसी अजंता की परंपरा में हैं, जिनकी दीवारों पर जैसे प्रेम और दया की एक दुनिया सिरज गई हो। ठीक है? वाघ और सित्तनवल वसल की गुफाएँ हैं तो जैसे अजंता की गुफा है, वैसे ही ये भी गुफाएँ आपकी हैं। ठीक है? तो कैसे ऐसा लग रहा जैसे कि वहाँ पर भी एक दुनिया सिरज गई हो, प्रेम और दया की, उसमें भी ऐसे भावचित्र बनाए गए हैं जिसमें प्रेम और दया की दुनिया ही लग रही है। और जैसे संगसाजों ने, ये इंपॉर्टेंट है, जैसे संगसाजों ने उन गुफाओं पर रौनक बरसाई है, चितेरे जैसे रंग और रेखा में दर्द और दया की कहानी लिखते गए हैं, कलावंत छेनी से मूर्तें उभारते कोरते गए हैं, वैसे ही अजंता पर कुदरत का नूर बरस पड़ा है। प्रकृति भी वहाँ थिरक उठी है। बंबई यानी अब जिसे मुंबई कहते हैं, मुंबई के सूबे में बंबई और हैदराबाद के बीच, कहाँ पे? बंबई और हैदराबाद के बीच विंध्याचल के पूरब पश्चिम दौड़ती पर्वतमालाओं के निचौंधे, निचौंधे मतलब निचले पहाड़ों का एक सिलसिला उत्तर से दक्षिण चला गया है, जिसे सह्याद्री कहते हैं। अजंता के गुहा मंदिर उसी पहाड़ी जंजीर को सनात करते हैं। सनात करते हैं मतलब सुशोभित करते हैं, ठीक है। नाथ माने मालिक एक होता है, स्वामी, तो सस्वामी करते हैं। अजंता गाँव से थोड़ी ही दूर पर पहाड़ों के पैरों में सांप सी लोटती बाधुर नदी कमान सी मुड़ गई है। वहीं पर्वत का सिलसिला एका एका एक चंद्र अर्धा अर्धचंद्राकार हो गया है। कोई 250 फुट ऊँचा हरे वनों के बीच मंच पर मंच की तरह उठते पहाड़ों का यह सिलसिला हमारे पुरखों को भा गया और उन्होंने उसे खोदकर भवनों महलों से भर दिया। सोचिए जरा, ठोस पहाड़ की चट्टानी छाती और कमजोर इंसान का उन्होंने मेल जो किया तो पर्वत का हिया दरकता चला गया और वहाँ से एक एक बरामदे, एक से बढ़कर एक बरामदे, हाल और मंदिर बनते चले गए। ठीक, तो अजंता के इसमें ये इसमें लेखक ने बताया है कि अजंता के चारों ओर फैले हुए प्राकृतिक सौंदर्य का मनोहारी चित्रण करते हुए लेखक कहता है।
कि वहाँ जो है मनुष्य की लगन और परिश्रम और सौंदर्य प्रेम को देखकर पर्वत भी भाव विभोर हो गया और उसका हृदय मानव की इच्छा के अनुरूप ही दरकता, फटता, चटकता चला गया और मनुष्य ने अपने हिसाब से उसमें मंदिर, बरामदे और भवन, हाल सब बनाता चला गया। फिर अब क्या कह रहा है? पहले पहाड़ काटकर उसे खोखला कर दिया गया, फिर उसमें सुंदर भवन बना लिए गए, जहाँ खंभों पर उभारी मूर्तें बिहस उठी, बिहस मतलब प्रसन्न हो उठी। भीतर की समूची दीवारें और छतें रगड़कर चिकनी कर ली गईं और तब उनकी ज़मीन पर चित्रों की एक दुनिया ही बसा दी गई। पहले पलस्तर लगाकर आचार्यों ने उन पर लहराती रेखाओं में चित्रों की काया सिरज दी और फिर उनके चेले कलावंतों ने उनमें रंग भरकर प्राण फूंक दिए। फिर तो दीवारें उमंग उठी, उमड़ उठी, ठीक है? फिर तो दीवारें उमग उठी, पहाड़ पुलकित हो उठे और कितना जीवन बरस पड़ा है इन दीवारों पर जैसे अपने अजायब का भंडार खुला पड़ा हो। कहानी से कहानी टकराती चली गई। बंदरों की कहानी, हाथियों की कहानी, हिरणों की कहानी कहानी क्रूरता और भय की कहानी, दया और त्याग की कहानी, जहाँ बेरहमी, वहीं दया का भी समुद्र उमड़ पड़ा है। जहाँ पाप है, वहीं क्षमा का सोता फूट पड़ा है। राजा और कंगले, विलासी और भिक्षु, नर और नारी, मनुष्य और पशु, सभी कलाकारों के हाथ से रचते चले गए हैं। हैवान की हैवानी को इंसान की इंसानियत से कैसे जीता जा सकता है, ऐसा कोई अजंता में आकर के देखे। मतलब ये सब सारे चित्र इस प्रकार के अजंता गुफा में उकेरे गए हैं, बनाए गए हैं। बुद्ध का जीवन हज़ार धाराओं में होकर बहता है। जन्म से लेकर निर्वाण तक उनके जीवन की प्रधान घटनाएँ, निर्वाण मतलब मृत्यु, कुछ ऐसे लिख दी गई हैं कि आँखें अटक जाती हैं, हटने का नाम नहीं लेती हैं। ये हाथ में कमल लिए बुद्ध खड़े हैं। ये सब चित्र कहाँ अजंता में बने हुए हैं, तो वैसी वर्णन कवि कहते हैं, वो लेखक कह रहे हैं। ये हाथ में कमल लिए बुद्ध खड़े हैं, जैसे छवि छलकी पड़ती है, उभरे नयनों की जोत परसती जा रही है, पसरती जा रही है, और ये यशोधरा है, वैसे ही कमलनाल धारण किए त्रिभंग में खड़ी है। त्रिभंग मतलब तीन जगह से टेढ़ी होकर के। और ये दृश्य है महाभिनिष्क्रमण का। महाभिनिष्क्रमण मतलब घर से जब जाते हैं, यशोधरा और राहुल निद्रा में हैं। गौतम बुद्ध दृढ़ निश्चय कर धड़कते हिया को संभालते, और यह नंद है अपनी पत्नी सुंदरी का भेजा द्वार पर आए बिना भिक्षा के लौटे भाई बुद्ध को लौटाने जो आया था और जिसे भिक्षु बन जाना पड़ा था। बार बार वो भाग भगा भागने को होता है, बार बार पकड़कर संघ में लौटा लिया जाता है। उधर फिर वो यशोधरा है, बालक राहुल के साथ बुद्ध आए हैं, पर बजाय पति की तरह आने के भिखारी की तरह आए हैं और भिक्षा पात्र दहली पर चढ़ा देते हैं। यशोधरा क्या दे जब उसका स्वामी भिखारी बनकर आया है, क्या न दे डाले, पर है ही क्या अब उसके पास। उसकी मुकुटमणि सिद्धार्थ के खो जाने के बाद सोना चांदी मणिक माणिक हीरा मोती उस तो उस त्यागी जगतत्राता के लिए मिट्टी के मोल नहीं।
पर हाँ पर हाँ है कुछ उसके पास। उसका बचा हुआ एकमात्र लाल उसका राहुल, और उसे ही वो अपने सरबस की तरह बुद्ध को दे डालती है। और उधर वो बंदरों का चित्र है। कितना सजीव, कितना गतिमान। समझ लो एक लाइव टेलीकास्ट किया गया है यहाँ पे, जो कुछ देखा गया है लेखक के द्वारा, लेखक ने उसी को लिखा है अजंता में। उभर सरोवर में, उधर सरोवर में जल विहार करता वो गजराज कमल दंड तोड़ तोड़ कर हथनियों को दे रहा है। वहाँ महलों में वो प्यालों के दौर चल रहे हैं। उधर वो रानी अपनी जीवन यात्रा समाप्त कर रही हैं। उसका दम टूटा जा रहा है। खाने खिलाने, बसने बसाने, नाचने गाने, कहने सुनने, वन नगर, ऊंच नीच, धनी गरीब जित, जितने के जितने नजारे हो सकते हैं, सब आदमी ने अजंता की गुफाओं की इन दीवारों पर आदमी देख सकता है। बुद्ध के इस जन्म की घटनाएँ तो इन चित्रित कथाओं में हैं ही, उनके पिछले जन्मों की कथाओं का भी इसमें चित्रण हुआ है। पिछले जन्म की कथाएँ जातक कथाएँ कहलाती हैं। उनकी संख्या 555 है और इनका कहानी, इनका संग्रह जातक के नाम से प्रसिद्ध हुआ, जिनका बौद्धों में बड़ा मान सम्मान है। इन्हीं जातक कथाओं में से अनेक अजंता के चित्रों में विस्तार के साथ लिख दी गई हैं। इन पिछले जन्मों में बुद्ध ने गज, कपि, मृग, कपि माने बंदर, मृग माने हिरण आदि के रूप में विविध योनियों में जन्म लिया था और संसार के कल्याण के लिए दया और त्याग का आदर्श स्थापित करते हुए बलिदान हो गए थे। उन स्थितियों में किस प्रकार पशुओं तक ने मानवोचित व्यवहार किया था, किस प्रकार औचित्य का पालन किया था, ये सब उन चित्रों में असाधारण खूबी से दर्शाया गया है। और उन्हीं को दर्शाते समय चितेरों ने, चितेरे माने चित्रकार होते हैं, ठीक है, चितेरे माने चित्रकार, अपनी जानकारी की गांठ खोल दी है, जिसमें नगरों और गांवों, महलों और झोपड़ियों, समुद्रों और पनघटों का संसार अजंता के उस पहाड़ी जंगल में उतर पड़ा है। और वो चित्रकारी, और वो चित्रकारी इस खूबी से संपन्न हुई है कि देखते ही बनता है। जुलूस के जुलूस हाथी, घोड़े, दूसरे जानवर जैसे सहसा जीवित होकर अपने अपने समझाए हुए काम जादूगर के इशारे पर संभालने लग जाते हैं। इन गुफाओं का निर्माण ईसा के करीब 200 साल पहले ही शुरू हो गया था और वे सातवीं सदी तक बनकर तैयार भी हो चुकी थीं। एक दो गुफाओं में गरीब करीब 2000 साल पुराने चित्र भी सुरक्षित हैं, पर अधिकतर चित्र भारतीय इतिहास के सुनहरे युग गुप्त काल यानी पांचवी सदी और चालुक्य काल सातवीं सदी के बीच बने। अजंता संसार की चित्रकलाओं में अपना अद्वितीय स्थान रखता है। इतने प्राचीन काल के इतने सजीव, इतने गतिमान, इतने बहुसंख्यक कथा प्राण चित्र कहीं नहीं बने हैं। अजंता के चित्रों ने देश विदेश सर्वत्र की चित्रकला को प्रभावित किया है। उसका प्रभाव पूर्व के देशों की कला पर तो पड़ा ही, मध्य पश्चिमी एशिया भी उसके कल्याण कर प्रभाव से वंचित न रह सका। डॉक्टर भगवतशरण उपाध्याय ने लिखा इस लेख को। अब हम अभ्यास प्रश्न कर लेते हैं, 2019 में आया हुआ है ये। चलिए, तो ये ज़िंदगी को मौत के पंजों से मुक्त करने को तो इसको आप क्या लिखेंगे? ठीक है, इसका आप ज़िंदगी, इसकी इसकी आप व्याख्या करेंगे, रेखांकित अंश की व्याख्या। तो इसमें लिखेंगे कि डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय जी कहते हैं कि इंसान ने अपनी दृढ़ शक्ति, इच्छा शक्ति से पर्वतों, कंदराओं को काटकर मनुष्य के अनुगामी बनाया गया है। ठीक है, पहाड़ों की चट्टानों पर उसने अनेक आकृतियों को बना करके मानव जीवन की अमर कहानी का बखान किया है। हम्म ठीक, क्योंकि एक रचना तभी अमर हो सकती है जब उसको एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक पहुंचाया जाए। ठीक, तो समझ गए इतना, यही इसकी व्याख्या। गद्यांश की रेखांकित अंश की व्याख्या संदर्भ लिखिए। प्रस्तुत गद्यावतरण या प्रस्तुत गद्यांश डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय द्वारा रचित अजंता नामक लेख से उद्धृत है। ठीक है, अजंता नामक लेख से उद्धृत है। इंसान की विशेषताओं को पीढ़ियों तक पहुंचाने के लिए आदमी ने कौन-कौन सी युक्तियां सोची और की, यानी कि इंसान की खूबियों को अगली पीढ़ी तक पहुंचाने के लिए आदमी ने कौन-कौन से उपाय किए। आदमी ने पहाड़ काटे, चित्र उकेरे, संदेश खोदे, ताड़ों से ऊंचे धातुओं से चिकने पत्थर के खंभे खड़े किए, तांबे और पीतल के पत्थरों पर अक्षरों के मोती बिखेरे। ठीक है, उसमें जीवन मरण की कहानियां इसलिए सदियों तक चली आए। ये उपाय उसने इसीलिए किए, खंभे खड़े किए, ताड़पत्र लिखे, तांबे के पीतल के पत्थरों पर चित्र उकेरे, अक्षर लिखे, धातुओं से चिकने पत्थरों पर लिखे, संदेश खोदे चट्टानों पर, इसलिए कि अगली पीढ़ी तक इंसान की खूबियां पहुंचती रहें। और जैसे संगसाज, संगसाज का मतलब कारीगर या मिस्त्री, जिसको शिल्पी कहते हैं आप, ठीक है। और जैसे संगसाज, पत्थर के कलाकारों को संगसाज कहते हैं, ठीक है, कलावंत कलाकार होते हैं। तो इसमें क्या कहा गया, ऊपर गद्यांश का संदर्भ बताइए। तो संदर्भ प्रस्तुत गद्यांश डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय द्वारा रचित है, अजंता नामक लेख से उद्धृत है। गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या आपको ऐसे लिखनी है, चितेरे जैसे रंग और रेखा में दर्द और दया की कहानी लिखते गए। तो आप लिखेंगे, चित्रकारों ने चितेरे जैसे रंग मतलब चित्रकारों ने अपनी छेनी और हथौड़ी से, अपनी तूलिका के रंगों से सारी पीड़ा और दया के भाव साकार करने वाले चित्र अंकित कर गए।
पीड़ा और दया को साकार करने वाले चित्र अंकित कर गए। कलावंत छेनी से मूर्तें उभारते कोरते चले गए, इसको लिखेंगे आप। पत्थर को तराशने वाले कलावंत माने कलाकारों ने अपनी छेनी और हथौड़ी से पत्थरों में प्राण फूंक दिए। ठीक है, उसी प्रकार वैसे ही अजंता पर प्रकृति का भी नूर माने प्रकाश, प्रकृति के प्रकाश की वर्षा हो पड़ी, क्योंकि प्रकृति वहाँ थिरक उठी। ठीक, प्रकृति वहाँ थिरक उठी, यानी प्रकृति ने भी अपना भरपूर सहयोग दिया है। अजंता के दृश्य बहुत ही मनोरम और प्रतीत होने लगे। ये आपकी व्याख्या हो जाएगी। अजंता की मूर्तिकला की कौन कौन सी विशेषताएँ हैं? अजंता की मूर्तिकला की विशेषताएँ। वैसे तो ये प्रश्न यहाँ पे आ, बिल्कुल साम्य नहीं खाता, क्योंकि यहाँ पर विशेषताएँ नहीं बताई गई हैं। फिर भी अजंता की विशेषताएँ आप लिख देंगे इसी के अनुसार। अजंता पर उकेरे गए चित्र, विशेषताएँ क्या हैं? अजंता पर उकेरे गए चित्र मानव की कहानियाँ दर्शाते हैं। अजंता की अजंता पर प्रकृति का भी नूर बरस पड़ा है, क्योंकि प्रकृति भी वहाँ पर थिरक उठी है। ठीक है तो ये विशेषता लिख देंगे। हालाँकि ये क्वेश्चन तर्कसंगत नहीं है यहाँ पे। 2019 में आया ये गद्यांश बहुत ही इंपॉर्टेंट है और प्रश्न गद्यांश से कई बन सकते हैं। ये तीन प्रश्न ये तो आपकी पुस्तक में दिए गए, मैं सॉल्व करवा रहा हूँ और आप ध्यान से देखना कि इसमें और भी प्रश्न बनाए जा सकते हैं, इसलिए गद्यांश को आप ढंग से पढ़िएगा। पहले पहाड़ काट कर उसे खोखला कर दिया गया, फिर उसमें सुंदर भवन बना लिए गए जहाँ खंभों पर उभारी मूर्तें भी हंस उठी। भीतर की समूची दीवारें और छतें रगड़कर चिकनी कर ली गईं। तब उनकी ज़मीन पर चित्रों की एक दुनिया ही बसा ली गई। और फिर यहाँ से अंडरलाइन है, उनके चेले कलावंतों ने उनमें प्राण फूंक दिए। ठीक, तो पहले पहाड़ काटकर उसे खोखला कर दिया गया। तो अब इसकी व्याख्या करोगे, रेखांकित अंश की गद्यांश तो वही रहेगा, गद्यांश का संदर्भ तो वही रहेगा। तो इसमें देखो रेखांकित अंश की व्याख्या आप नोट्स बनाते रहिए, लिखते रहिए वहां पे, ठीक है। तो जहां से है तब उनकी जमीन पर चित्रों की एक दुनिया ही बसा दी गई। तो आप लिखेंगे कि डॉक्टर भगवतशरण उपाध्याय जी कहते हैं कि अजंता के भीतर संपूर्ण दीवारें और छत छतों को घिस करके चिकना कर लिया गया और फिर उन दीवारों और भीतरी फर्श पर विभिन्न प्रकार के चित्रकारों ने चित्र अंकित किए और उसमें प्राण फूंक दिए और उन चित्रकारों के उन्होंने उकेरे और कलावंत जो उन उसमें कलाकार थे उन्होंने उसमें रंग भरकर अपनी तूलिका से प्राण फूंक दिए, इसलिए आज वे सारी अजंता के चित्र जीवंत हो उठे। ठीक, फिर अब देखिए पहाड़ों को किस प्रकार जीवंत बनाया गया, गद्यांश के आधार पर स्पष्ट करना है आपको। पहाड़ों को किस प्रकार जीवंत बनाया गया, पहले उसे काटकर खोखला किया गया, सुंदर भवन बनाए गए, ऐसे लिखेंगे। पहले काट कर खोखला किया गया, देखो है ना, फिर सुंदर भवन बनाए गए, फिर उसमें मूर्तें उभारी गई, छतों को रगड़ कर चिकना कर लिया गया, फिर चित्रों की दुनिया बसाई गई, फिर कलावंतों ने उसमें रंग भर के चित्र में रंग भर के प्राण फूंक दिए। इस प्रकार पहाड़ों को जीवंत बनाया गया। कितना जीवन बरस पड़ा है इन दीवारों पर, जैसे फसाने अजायब का भंडार खुल पड़ा हो। जैसे फसाने अजायब का, फसाने अजायब मतलब यार फसाने अजायब देखो एक शब्द है बहुत अच्छा है, इसका अर्थ क्या होता है? फसाने अजायब मतलब आश्चर्यजनक कहानियां। फसाने माने कहानियां, अजायब माने अजीब गरीब, आश्चर्यजनक कहानियां, ठीक है। जैसे अजायब घर होता है तो आश्चर्यजनक घर होता है। तो गद्यांश का संदर्भ इसमें आपको लिखना है, तो प्रस्तुत गद्यांश डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय द्वारा रचित, द्वारा लिखे गए लेख अजंता से उद्धृत है। तो इसमें फिर रेखांकित अंश की व्याख्या करनी है, कितना जीवन बरस पड़ा है इन दीवारों पर। डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय जी कहते हैं कि इन दीवारों, अजंता की दीवारों पर चित्र बना करके इन दीवारों में समझ लो एक प्रकार से प्राण फूंक दिए गए हों और दुनिया की सबसे आश्चर्यजनक कहानियां इसमें खुल पड़ी हों। कहानियों से कहानियां टकराती हैं, इसमें विभिन्न प्रकार की कहानियां अंकित हैं, जैसे वानर, हाथी और हिरणों की भी कहानियां अंकित हैं। क्रूरता और भय, त्याग और बलिदान, तपस्या, रहम, दया, सबकी कहानियां इन दीवार पर उपस्थित हैं। और पाप और क्षमा, जहां पाप की कहानियां हैं वहां क्षमा की भी कहानियां अंकित हैं। ठीक है, थोड़ा चेंज करके आपको बात वही लिखनी है। ठीक है, अब जैसे कि यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे क्या लिख दिया गया है, यहाँ पे लिख दिया गया है, सॉरी, अब जैसे यहाँ पे लिखा कितना जीवन बरस पड़ा है इन दीवारों पर, तो जीवन बरस पड़ा मतलब आप इसको उसी तरह लिखेंगे जैसे इसमें लिखा कितना जीवन बरस पड़ा है, तो आप इसको थोड़ा चेंज करके लिखेंगे कि पहाड़ों में प्राण फूंक दिए गए, या लिख देंगे पहाड़ों में जीवन जीवंत हो उठा है, पहाड़ पूरे के पूरे जीवंत हो उठे हैं। ठीक है, आप फसाने अजायब दिखे तो आश्चर्यजनक कहानियों का भंडार खुल गया, ये लिख देंगे आप। हम्म, तो थोड़ा चेंज करना। दीवारों पर बने चित्र किन किन से संबंधित हैं? बंदर, हाथी, हिरणों की कहानियों से। क्रूरता, भय, दया, त्याग, रहम और दया, दया, त्याग इत्यादि की कहानियों से संबंधित है। ठीक है, राजा, कंगले, बिलासी, भिक्षु, नर, नारी, मनुष्य, पशु सभी प्रकार के चित्रों से संबंधित हैं, ठीक? तो ये इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। उधर बंदरों का चित्र है, ये सत्रह में आया है, इंपॉर्टेंट है। तो उधर बंदरों का चित्र है, ये कितना सजीव, कितना गतिमान, तो संदर्भ हो जाएगा व्याख्या यहाँ से। खाने खिलाने, बसने बसाने, नाचने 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 गाने, कहने सुनने, वन नगर, ऊंच नीच, धनी गरीब के जितने नज़ारे हो सकते हैं, सब अजंता की गुफाओं की इन दीवारों पर देख सकता है। प्रस्तुत गद्यावतरण में डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय कहते हैं कि अजंता की गुफाओं की इन दीवारों पर इंसान खाने से खिलाने तक, बसने बसाने, नाचने गाने, कहने सुनने, वन वन नगर, ऊंच नीच, धनी गरीब, संपूर्ण सभी सभी प्रकार के दृश्य देख सकता है। ठीक, बस उल्टा यहाँ से लिखना शुरू करेंगे और यहाँ से स्टार्ट करके लिख देंगे। ठीक, वो व्याख्या हो जाएगी। आदमी अजंता की गुफाओं की दीवारों पर क्या देख सकता है? आदमी अजंता की गुफाओं की दीवारों पर सुंदर बंदरों का चित्र देख सकता है, सरोवर में जल विहार करता गजराज देख सकता है, प्यालों के दौर देख सकता है, रानी जीवन यात्रा समाप्त कर रही वो देख सकता है और विभिन्न प्रकार के चित्रों को देख सकता है। वैसे तो पूरे स्टेंजे ही इसका अर्थ है, ठीक है, पूरा गद्यांश ही। अजंता संसार की चित्रकलाओं में अपना अद्वितीय स्थान रखता है। इतने प्राचीन काल के इतने सजीव, इतने गतिमान, इतने बहुसंख्यक कथा प्राण चित्र कहीं नहीं बने। उसका प्रभाव पूर्व के देशों की कला पर तो पड़ा ही है, मध्य पश्चिमी एशिया के भी कल्याणकर प्रभाव से वंचित न रह सका। ठीक, तो अजंता संसार ये है, अजंता संसार की चित्रकलाओं में अपना अद्वितीय स्थान रखता है। तो उपरोक्त गद्यांश का संदर्भ वही रहेगा। रेखांकित अंश की व्याख्या में लिखिए, भगवत शरण उपाध्याय जी कहते हैं कि अजंता विश्व की, संसार है तो लिखिए, विश्व की चित्रकलाओं में अपना अनुपम स्थान रखता है, अपना अतुलनीय स्थान रखता है। अद्वितीय का अतुलनीय कर दीजिए, क्योंकि इतने प्राचीन इतने प्राचीन काल के सजीव गतिमान बहुसंख्यक कथा प्राण चित्र अन्यत्र नहीं अंकित नहीं है, अन्यत्र अंकित नहीं है। ठीक है, और इस अजंता की चित्रकारी का प्रभाव पूर्व के देशों की कला पर तो पड़ा और साथ ही साथ मध्य एशिया के भागों पर भी इसका प्रभाव बखूबी पड़ा है। अजंता की चित्रकला का बाहर देशों पर क्या प्रभाव पड़ा है, तो देखिए बाहर देशों पर कल्याणकर प्रभाव पड़ा है। ठीक है, जहां बेरहमी है वहीं दया का समुद्र भी है। अब इसकी देखिए संदर्भ, गद्यांश का संदर्भ देखिए, तो प्रस्तुत गद्यांश का जो संदर्भ है तो वो तो आप जानते हैं, रेखांकित अंश की व्याख्या देख लो इसमें, बहुत अच्छा है ये 2020 में आया है, अंतिम बचा है आपका। तो यहाँ से है, राजा और कंगले। रेखांकित अंश में डॉक्टर भगवतशरण उपाध्याय जी कहते हैं कि अजंता की दीवारों पर विभिन्न प्रकार के चित्र अंकित हैं। वहाँ पर अमीर गरीब, विलासी भिक्षु नर नारी, स्त्री पुरुष नर नारी को लिख सकते हैं, मानव पशु, सभी प्रकार के चित्र अंकित किए गए हैं। वहाँ पर हैवान की हैवानी के साथ साथ इंसान की, मानव की मानवता के भी चित्र सहेजे गए हैं, ठीक है। और इन सब चित्रों को अगर देखना है, इन सब चीज़ों को, तो जाकर कोई अजंता में देखे। कलाकारों ने किसके जीवन का चित्रांकन किया है, तो कलाकारों ने किसके जीवन का चित्रांकन किया है, तो बुद्ध के जीवन का चित्रांकन कलाकारों ने किया है। तो आपके यहीं तक गद्यांश भी हो गए और आपका पाठ भी हो गया। अब अगला वीडियो हमारा आएगा, आपका हिंदी व्याकरण का रहेगा। आज सभी लोग जुड़े, सबको बहुत बहुत धन्यवाद है, सबको बहुत बहुत गुड डे, आपका दिन शुभ हो। Thank you.